हेलो इस्टूरेंट कैसे हैं आप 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 सभी इच्छ हुए पहरे बच्छो आज हम करेंगे क्लास फिप के इंग्लिस के अट गेट अभ्यास फुस्तक के लेसन नमबर टू को इस लेसन का नाम है बच्छो फेस्ट प्रॉब्लम तो बिल्कुल भी देर ना करते हुए बच् अंसर्स की तरफ इस लेसन का बच्छो जो कोशन नमबर वन है वो है डैस इंक्रीज हिस पेट पेस हैंड फाइनली स्टार्ट रणिंग किस ने अपने पेस को बढ़ाया मतलब स्पीट को बढ़ा दिया और फिर भागना स्टार्ट कर दिया तो बच्छो यह थे नरेंद्र नरेंद्र ने अपने पेस को बढ़ाया और फाइनली दोड़ना स्टार्ट कर दिया कोशन नमबर टू है यह है मंकीज इसनेश्ट आवे दा फूर्ट फॉर्ट फॉर्म दा विजिटर्स तो जो मंकीज थे वो खाना चीनते थे विजिटर्स के विजिटर्स से कैसे चीनते इसके हाजसे चीनते हैं चैंड है कुशनलमर 3 में आर जम्पिंग चैकर रुनिंग ऊंस और वर्व यह सारी सब चैपिंग चैक रुण यह सब यह के लपस्म हैं ठीक है question number four है write the opposite for the word far, far का opposite हमें लिखना है, far means होता है दूर, इसका opposite हो जाएगा near, near means होता है pass, question number five है who is the great son of India, इंडिया के महान बेटे कोन है, तो ये हैं बच्चो स्वामी विविकनन, ठीक, question number six है write the singular form of the word teeth, teeth का हमें singular form लिखना है, teeth means होते हैं अपने बहुत सारे दाथ या पर एक से जजादा दाथ, इसका singular form हो जाएगा tooth, tooth means एक दाथ, question number seven है how many people were there along the ghat, कितने लोग थे ghat के आसपास, ठीक, तो इसका अंसरा होगा, there were very few people, ghat के आसपास, बहुत कम लोग थे, question number eight है what did the devotees bring for the monkeys, तो जो devotees थे, वो monkeys के लिए क्या लेकिया थे, तो इसका अंसरा हो लिखेंगे they fed on the fruits and cereals brought for them by the devotees, question number nine है how did the monkeys run away, जो बंदर थे वो कैसे भागे, तो इसका अंसरा हो लिखेंगे नरेंद पिक अप दाश्टिक and stepped forward with raised hand, so monkeys run away, नरेंद ने एक डंडे को उठाया और हाथ उठाकर डंडा लेकर उनकी तरफ भागा, तो यह देखकर जो बंदर थे वो भाग गए, question number ten है where was नरेंदर walking, नरेंद कहां ठहल रहा था या फिर वॉक कर रहा था, इसका अंसर लिखेंगे नरेंद वोज वॉकिंग अलोंग दा घाट, नरेंद घाट के पास में टहल रहा था, question number eleven है why was the नरेंद फ्राइटेंड, तो नरेंद था वो कैसे क्यों डर गया था, suddenly a monkey come toward him, expecting some food and sudden movement frightened नरेंद, अचानक से एक बंदर उसके सामने आ गया, वो यह चाहता था बंदर कि अब नरेंद के पास कुछ खाने के लिए होगा, तो यह देखकर नरेंदर एकदम से डर गया या फिर घबरा गया, अब अब अच्छों जो question number twelve है, वो है complete the following application by filling the words from the box, तो उन एक तिस्थानों को हमें इन words का यूज करते हुए fill करना है, जैसे कि grant suffering headmaster come application, तो बच्चों यहाँ पर यह application दिये है, तो यह है to the headmaster first fill up में आजाएगा, government material school, नया पुरा मिवाती, मंदी दीव राइसें, ठीक, subject, subject, फिर second में आजाएगा, application for leave sir ma'am, I am के बाद जो fill up है उसमें आजाएगा, suffering from fever, I am unable to come, c o m e come to school, kindly grant me two days leave, 15-3-2023, or 2-16-3-2023, thanking you, yours truly, Ananya, class 5, इस तरीके से बच्चों यह fill up साब को complete करना है, तो बच्चों इसी question के answer के साथ हमारी यह video complete होती है, I think यह video आपको पसंद आई होगी, यदि वीडियो आपको अच्छी लगी है बच्चों तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को subscribe करें, आप से मिलते हैं अपनी आगली वीडियो में,